हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम किसी भी डॉक्यूमेंट में हमारा कोई टेक्स्ट, ब्लू टेक्स्ट लिखा हुआ है, रेड कलर से कुछ लिखा हुआ है या ग्रीन कलर से लिखा हुआ है, तो हम उसको किस प्रकार से बड़ी आसानी के साथ रिमूव कर सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट को क्लियर कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने एक डॉक्यूमेंट हमारा ओपन किया है जो कि हम Photoshop यूज़ कर रहे हैं। Photoshop में आप अपना डॉक्यूमेंट ओपन कर लेंगे और Photoshop में अपना डॉक्यूमेंट ओपन करने के बाद जो आपने सबसे पहला काम करना है वो आपने इधर एडजस्टमेंट टूल आपको छोटा सा यहाँ आइकॉन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ आपने क्लिक करना है। और यहाँ क्लिक करने के बाद आपने सबसे पहले ब्लैक एंड वाइट ऑप्शन पे आना है। यहाँ पर आप ब्लैक एंड वाइट ऑप्शन को ओपन करेंगे और इसका शॉर्टकट के रूप में आप इसको ऑल्ट कंट्रोल और शिफ्ट के साथ बी प्रेस कर सकते हैं। और जैसे ही मैं इसको क्लिक करूँगा एक ऑप्शन हमारे सामने आएगा। इस तरह से आप देखेंगे कि आपके सामने एक ऑप्शन आएगा और जैसे ही आपके सामने ये ऑप्शन आता है आपका डॉक्यूमेंट भी पूरा ब्लैक एंड वाइट हो जाएगा। तो अब आपने ये देखना है कि आपने जिस टेक्स्ट को रिमूव करने हैं उसका कलर कैसा था। तो जो मेरे केस में या मेरे डॉक्यूमेंट में जो टेक्स्ट लिखे हुए हैं वो ब्लू कलर के थे, तो मुझे यहाँ से ब्लू कलर का स्लाइड पकड़कर इसकी वैल्यू बढ़ानी है और जब तक बढ़ानी है जब तक बिल्कुल ये क्लियर ना हो जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मेरे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो बिल्कुल क्लियर हो गया। तो अगर आपके केस में अगर आपके डॉक्यूमेंट में कोई कलर रेड है या ग्रीन है तो आप ग्रीन या रेड कलर के स्लाइडर का यूज़ करके उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अपने किसी भी डॉक्यूमेंट को बिल्कुल क्लियर और साफ़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you friends.